दोस्तों, अगर आप भी विराट कोहली और rohitsharma को सबसे खतरनाक बल्लेबाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अमेरिका के खिलाफ पाकिस्तान की हार के बाद दुनिया भर के दिग्गजों ने दिया बड़ा बयान। पाकिस्तान की टीम का खरी खोटी सुनाते हुए दे दिया सनसनी मचा देने वाला बयान। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान और अमेरिका के बीच खेले गए मैच में आज पाकिस्तान की टीम को हार का सामना करना पड़ा है, जिसके बाद दुनिया भर के दिग्गजों का बयान सामने आया है। इस बीच शोएब अख्तर, रिकी पॉन्टिंग से लेकर सुनील गावस्कर, सचिन तेंदुलकर ने पाकिस्तान की टीम का मजाक उड़ाते हुए एक ऐसा बयान जारी कर दिया जिसको सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो आखिरकार पाकिस्तान की हार के बाद दुनिया भर के दिग्गजों ने क्या कहा ये तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है rohitsharma और Babar Azam में कौन है महान खिलाड़ी? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, अमेरिका और पाकिस्तान के बीच आज एक रोमांचक वर्ल्ड कप मैच खेला गया, जहां पर इस मैच में अमेरिका की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और पाकिस्तान की टीम को 20 ओवर के अंदर 159 रन 7 विकेट के नुकसान पर रोका, जहां पर Babar Azam ने 44 और Shadab Khan ने 40 रन का योगदान दिया। हालांकि अब इसका पीछा करने आई अमेरिका की टीम ने शुरू से सूझबूझ के साथ बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ शानदार जीत दर्ज की, जिसके चलते अमेरिका की टीम को जीत मिल गई। ऐसे में पाकिस्तान की हार के बाद दुनिया भर के तमाम दिग्गजों का बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा है कि पाकिस्तान की टीम को अमेरिका के खिलाफ किस मैच में मिली हार के बाद मैं काफ़ी ज़्यादा हैरान हूं। मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं हो पा रहा है कि पाकिस्तान की टीम के खिलाड़ियों का इतना ज़्यादा खराब प्रदर्शन अमेरिका की टीम के खिलाफ देखने को मिला है। आज अमेरिका की टीम के लिए इस मैच के अंदर कोई भी खिलाड़ी खराब प्रदर्शन करता हुआ दिखाई नहीं दिया है, बल्कि सभी खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन करते हुए दिखाई दिए हैं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि पाकिस्तान की टीम के खिलाड़ियों ने इस मैच के अंदर काफी ज्यादा खराब प्रदर्शन किया है। ऐसे में पाकिस्तान की टीम को भारत से काफी कुछ सीखने की जरूरत है, क्योंकि अब दोनों टीम में जमीन आसमान का अंतर है। तो वहीं रिकी पॉन्टिंग ने बयान देते हुए कहा है कि पाकिस्तान और अमेरिका के बीच खेले गए रोमांचक मैच में पाकिस्तान की टीम को मिली हार के बाद मैं काफी ज्यादा हैरान हूं। मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी पाकिस्तान की टीम अमेरिका की टीम के खिलाफ दिक्कत का सामना करती हुई दिखाई दी है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि इस मैच के अंदर अमेरिका की टीम के खिलाड़ियों ने जिस प्रकार से पाकिस्तान की टीम को परेशान किया है, वो बताता है कि इस वर्ल्ड कप में कोई भी टीम कमजोर नहीं है, बल्कि सभी टीमें बेहतर प्रदर्शन करते हुए बड़ी टीम को हराने का प्रयास कर सकती है, जिसका एक सबसे बड़ा उदाहरण आज के मैच में देखने को मिला है। ऐसे में पाकिस्तान की टीम के खराब प्रदर्शन को देखकर मैं अब काफी ज्यादा हैरान हूं। तो वहीं सुनील गावस्कर ने बयान देते हुए कहा है कि पाकिस्तान और अमेरिका के बीच खेले गए रोमांचक मैच में पाकिस्तान की टीम को जीत दर्ज करने का मौका नहीं मिला है। पाकिस्तान की टीम की तरफ से कोई भी खिलाड़ी इस मैच में बेहतर प्रदर्शन नहीं कर पाया। पाकिस्तान की टीम के खिलाड़ियों को भारत से अब काफी कुछ सीखने की जरूरत है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने काफी ज्यादा बेहतर प्रदर्शन अपने पहले मैच में छोटी टीम के खिलाफ करके दिखाया है।
लेकिन यहां तो पाकिस्तान की टीम के खिलाड़ी छोटी टीम के खिलाफ भी बेहतर प्रदर्शन करते हुए दिखाई नहीं दिए, जो बताता है कि पाकिस्तान की टीम T20worldcup के अंदर कमजोर टीम के अंदर शामिल होने वाली टीम रही है। तो वहीं सचिन तेंदुलकर ने बयान देते हुए कहा है कि अमेरिका की टीम के खिलाफ पाकिस्तान को आज के दिन शानदार जीत मिल रही है। पाकिस्तान की टीम के पास काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन खिलाड़ी मौजूद हैं, लेकिन पता नहीं आज पाकिस्तान की टीम के खिलाड़ियों ने किस प्रकार से खराब प्रदर्शन किया है। हालांकि इस बार पाकिस्तान की टीम देखने में तो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर लग रही थी, लेकिन खेलने में भी आज पाकिस्तान की टीम कमज़ोर दिखाई दी है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि अमेरिका की टीम काफ़ी ज़्यादा मजबूत टीम बन चुकी है, लेकिन आज पाकिस्तान की टीम को मिली हार के बाद भारतीय टीम से काफ़ी कुछ सीखने की ज़रूरत पाकिस्तान के खिलाड़ियों को है, क्योंकि भारतीय टीम का स्तर पाकिस्तान की टीम के स्तर से काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, जिसके चलते टीम को जीत मिली है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में पाकिस्तान की टीम की हार का मुख्य कारण क्या रहा है? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें।
दोस्तों T20worldcup का 10वां मैच अमेरिका और पाकिस्तान के बीच अमेरिका के डलास के स्टेडियम पर खेला गया, जहां पर इस मैच में अमेरिका की टीम के कप्तान Monank Patel ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और बल्लेबाजी के लिए पाकिस्तान की टीम को आमंत्रित किया, जहां पर पाकिस्तान की टीम की तरफ से ओपनिंग करने के लिए Mohammad Rizwan और कप्तान Babar Azam आते हैं, जहां पर दोनों के बीच मात्र 9 रनों की ओपनिंग साझेदारी देखने को मिली, जो दूसरे ही ओवर में सौरभ ने तोड़ दी थी। और इस बीच सौरभ ने Mohammad Rizwan को 8 गेंदों पर एक छक्के की मदद से 9 रन बनाने के बाद Steven Taylor के हाथों कैच आउट कराया। इसके बाद बल्लेबाजी के लिए Usman Khan आते हैं, जो कि कुछ खास कमाल नहीं कर पाए और 3 गेंदों पर मात्र 3 रन बनाने के बाद केंजिगे के गेंद पर तीसरे ओवर में nitishkumar के हाथों कैच आउट होकर वापस चले गए, जिसके बाद बल्लेबाजी के लिए Fakhar Zaman आए। हालांकि Fakhar Zaman तूफानी बल्लेबाजी करते हुए दिखाई दे रहे थे, लेकिन 5 ओवर में अली खान की गेंद पर Fakhar Zaman 7 गेंदों पर एक छक्के की मदद से 11 रन बनाकर Steven Taylor के हाथों कैच आउट हो गए। इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए Shadab Khan आए और ऐसे में 26 रनों पर 3 विकेट गिर जाने के बाद Shadab Khan और Babar Azam ने मिलकर आखिरकार टीम को संभाला और 72 रनों की महत्वपूर्ण साझेदारी की, जहां पर पावर प्ले में 30 रन 3 विकेट के नुकसान पर पाकिस्तान की टीम ने बना दिए थे। लेकिन दोनों के बीच में तूफानी बल्लेबाजी देखने को मिली। लेकिन इस बीच 13वें ओवर में केंजिगे ने Shadab Khan को 25 गेंदों पर एक चौके और 3 छक्के की मदद से 40 रन बनाने के बाद सौरभ के हाथों कैच आउट कराया, जिसके बाद बल्लेबाजी करने आजम खान आए, जो कि गोल्डन डक के रूप में इसी ओवर में केंजिगे की गेंद पर LBW out होकर पवेलियन चले गए थे। जिसके बाद बल्लेबाजी करने Iftikhar Ahmed मैदान पर आते हैं और ऐसे में Iftikhar Ahmed और Babar Azam ने मिलकर 98 रनों पर 5 विकेट गिर जाने के बाद टीम को संभाला और 27 रनों की महत्वपूर्ण साझेदारी की। लेकिन इस बीच 16वें ओवर में कप्तान Babar Azam अर्धशतक लगाने से चूक गए और 43 गेंदों पर 3 चौके और 2 छक्के की मदद से 44 रन बनाकर Jasdeep Singh की गेंद पर LBW out हो गए। जिसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए शाहीन शाह अफरीदी मैदान पर आए थे, तो दूसरी तरफ से Iftikhar Ahmed ने काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए 14 गेंदों पर 3 चौके की मदद से 18 रन बनाकर सौरभ की गेंद पर LBW out होकर अंतिम ओवर में अपना विकेट दे दिया। जिसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए Haris Rauf मैदान पर आए, जिन्होंने अंत तक 3 गेंदों पर 3 रनों की नाबाद पारी खेली। तो दूसरी तरफ से अफरीदी ने 16 गेंदों पर 1 चौके और 2 छक्के की मदद से 23 रन नाबाद योगदान दिया, जिसके चलते पाकिस्तान की टीम ने बड़ा स्कोर खड़ा किया। इस दौरान पाकिस्तान की टीम ने 159 रन 7 विकेट के नुकसान पर 20 ओवर में बनाए थे, जहां पर केंजिगे ने सबसे ज्यादा 3 विकेट लिए तो वहीं सौरभ ने 2 विकेट लिए। इसके अलावा अली खान और Jasdeep Singh को 1-1 विकेट मिला। हालांकि अब इसका पीछा करने के लिए जैसे ही अमेरिका की टीम मैदान पर आई तो अमेरिका की टीम की तरफ से ओपनिंग करने के लिए Steven Taylor और कप्तान Monank Patel आते हैं। ऐसे में गेंदबाजी की शुरुआत अफरीदी ने की, जहां पर Steven Taylor ने चौका लगाते हुए ओवर के अंदर 6 रन बटोर लिए थे। जिसके बाद दूसरी तरफ से गेंदबाजी के लिए Mohammad Amir आए और इस बीच आमिर ने शानदार गेंदबाजी करने का प्रयास किया, लेकिन अब कप्तान Monank Patel ने चौका लगाने के साथ ओवर के अंदर 8 रन बटोरे और इसके बाद गेंदबाजी के लिए अफरीदी आते हैं। इसी बीच अफरीदी ने शानदार गेंदबाजी करते हुए विकेट निकालने का प्रयास किया, लेकिन विकेट निकालने में असमर्थ दिखाई दिए। हालांकि इस ओवर के अंदर कप्तान Monank Patel ने लगातार 2 गेंदों पर 2 बेहतरीन चौके लगाए थे और ओवर के अंदर 10 रन बटोरे। इस बीच अफरीदी ने कप्तान को LBW out करने का प्रयास किया, लेकिन अंपायर ने not out दिया और Babar Azam ने रिव्यू लेकर फैसले को बदलवाने का प्रयास किया, लेकिन रिव्यू व्यर्थ ही चला गया था और बल्लेबाज को फायदा मिला। ऐसे में अब गेंदबाजी करने के लिए Naseem Shah आए, जिन्होंने काफी ज्यादा अच्छी गेंदबाजी करते हुए ओवर में मात्र 4 रन दिए थे और टीम पर दबाव डाला। ऐसे में अब गेंदबाजी के लिए Mohammad Amir आए, जिनके सामने कप्तान पटेल ने चौका लगाकर उनका स्वागत कर दिया और इस ओवर के अंदर 8 रन बटोरे। और इसी के साथ 5 ओवर के समापन के साथ अमेरिका की टीम ने 36 रन बिना विकेट खोकर बना दिए थे और जैसी बल्लेबाजी चल रही थी उसे देखकर लग रहा था कि अमेरिका की टीम इस मैच में पाकिस्तान की टीम को परेशान करते हुए अंतिम ओवर के अंदर हरा सकती है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में पाकिस्तान की टीम के जीत के असली हीरो कौन रहे? कमेंट में जरूर बताइए।
दोस्तों, USA ने अपनी खतरनाक गेंदबाजी से पाकिस्तान को उसकी औकात तो दिखाई ही, लेकिन जैसे ही पाकिस्तान की टीम के नए खिलाड़ी बर्गर किंग उर्फ आजम खान 0 पर आउट होते हैं ना, तो मैदान में कुछ ऐसा वाक्य हो जाता है कि देखकर आपकी भी हंसी नहीं रुकेगी। और जैसे दोस्तों एक दफा इंजमाम बल्ला लेकर मारने पहुंच गए थे अपने फैंस को, वैसे ही आज आजम खान की भी लड़ाई हो गई। आखिरकार कैसे दोस्तों USA ने पाकिस्तान को पटखनी दे डाली और ये बर्गर किंग पूरे मैदान में फेमस हो गया। इस मजाकिया वाक्य का पूरा वीडियो आपको दिखाएंगे। वैसे आप सभी को क्या लगता है 9 तारीख को होने वाले भारत पाक मैच को कौन जीतेगा, भारत या पाकिस्तान? नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, T20 world cup 2024 surprises से भरा हुआ है। पाकिस्तान की टीम की फॉर्म भले ही वर्ल्ड कप से पहले बहुत ज्यादा बेहतर ना रही हो, लेकिन विश्व कप में USA की टीम के सामने उन्हें गिड़गिड़ाने की जरूरत पड़ जाएगी, ये किसी ने सोचा नहीं था।
USA की टीम जिसे आज तक कोई जानता नहीं, पहचानता नहीं था, मानता भी नहीं था, क्योंकि दोस्तों इनके पास वो खिलाड़ी हैं जिनका कोई नाम सुना ही नहीं किसी ने। आज इन्हीं गुमनाम खिलाड़ियों ने दोस्तों नामी पाकिस्तान की टीम की धज्जियां उड़ाकर रख दी। दोस्तों पाकिस्तान की टीम के किसी भी बल्लेबाज का नाम ले लीजिए, Mohammad Rizwan हो, Babar Azam हो, 9 पर आउट हुए और 44 पर आउट हुए। Usman Khan 3 पर आउट हो गए, Fakhar Zaman 11 रन पर आउट हो गए, शादाब ने ज्यादा से ज्यादा 40 रन बनाए। अब किस किस ने इनके विकेट लिए वो मायने नहीं रखता, क्योंकि दोस्तों जिस पाकिस्तान की टीम ने कभी वर्ल्ड कप का फाइनल खेला था, आज उसके यूएस के सामने 9 पर 1 विकेट, 14 पर 2 विकेट, 26 पर 3 विकेट।